बातियों स्वागत करता हूँ मैं आपका GLC TOP 50 IS में दोस्तों आज हम इस वीडियो के माध्याम से रोजगार और निर्मान का सार संग्र देखने वाले हैं यह हम पिछले 11 अपतों से इसे सिरीज को चला रहा है और यहाँ संस्क्रण इसका मै तरती सप्ता का संस्क्रण है खबरे हैं वो आप इस संस्क्रण में जानने की कोशिस करेंगे आप इसकी PDF प्राप्त करने के लिए GLCIS MPPSC डाउनलोट कीजिए प्ले स्टोर पे है आपको एप मिल जाएगा जिसके लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिये यहां रोजगार और निर्माण सार संग्र सिरीज का बारवा अंक है और जो इसका साभार है जो क्रेडिट जाता है वो रोजगार निर्माण समाचार पत्र को जाता है दोस्तों मैं आपको जानकारी देतूं क्या आप GLCIS इंदोर की प्रिलिम्स टेस्स और ई-नोट्स के लिए GLCIS मोबाइल एप भी डाउनलोड कर सकते हैं उसमें आपको डेली फ्री टेस्ट भी मिलते हैं इसके साथ साथ आपकी प्रिलिम्स के लिए टेस्स सरीज भी अवेले पर हमें संपर्ख कर सकते हैं दोस्तों हमारे ओफ-लाइन ब्रांचेज भी है बहुर को आप आप जहां MPPSC UPSC की तैयारी करने के लिए हमसे संपर्ख कर सकते हैं तो आईए दोस्तों रोजगार निर्मान साल संग्रम सबसे पहले मतिप्रदेश से रिलेटेड खबरों को हम देखने वाले हैं तो सबसे पहली खबर है डाक्टर वाकनकर राश्टी संबान संस्कृति विभाग द्वारा पूरा संपता के संद्रक्चन ये पूरा तात्विक स संस्कृति के छेत्र में राश्टी इस्तर की उत्करश्ट प्रतिबा को सम्मालित और प्रोसाइद करने के लिए सुप्रसिद्ध पुराता द्वित्व डाक्टर विष्णू स्रीधर वाकनकर की इसम्रती में है राश्टी संबान स्थापित किया गया है दोस्तों अभी हाल में जो MPPSC हुई थी उसमें पूछा गया था कि भीम बेटका के खोज करता कोने तो डाक्टर विष्णू स्रीधर है इन्होंने भीम बेटका की खोज की थी और इसी उपलब्दी के कारण संस्कृति विबाग द्वारा मतिप्रते सरकार द्वारा इनके नाम पर एक पुरात किये गया है तो 2018-19 के लिए प्रोफेसर रविन कोरी सेट्टदार और 2019-20 के लिए डाक्टर नारायन व्यास को यह दिया गया तो दोस्तों इन दो नामों को आप याद रखिएगा यह most important नाम है आपकी आने वाली आगामी MPPSC prelims 2021 के लिए तो 19-20 के लिए किसे दिया गया है डाक्टर नारायन व्यास और 18-19 वर्ष के लिए कोफेसर रविन्द जी को दिया गया है अगली खबर की तरब आगे बढ़ते हम दतिया ने अपना गोरोव दिवस मनाया दोस्तों जैसा कि मुख्यमंत्री जी ने आवान किया था कि हर गाउं हर तहसिल हर जिले को अपना एक गोरोव दिवस मनाना चाहिए तो उसी चीज को आगे बढ़ाते हुए दतिया ने अपना मा पितामबरा माई के प्राकट दिवस को गोरोव दिवस अपना चुना है चार मई को दोस्तो इसका आयोजन हुआ है दतिया में जिसमें मुख्य मंतरी सी शिवराज सिंग चोहान राजिस्तान के पूरु मुख्य इंत्री वस्योदरा राजे सिंद्या और ग्रह मंतरी नरोत्तम मिस्रा ने भाग लियो और मापितांबरा की भववे यातरा की सुर्वा की तो दोस्तों चार मई को दतिया का गुरोग दिवस मनाया गया है क्यों मनाया गया है क्योंकि मा पितामबरा माई का प्रकट उच्सव इस दिन हुआ था इसी प्रकार दोस्तों बुड़ी पड़वा के दिन उज्जेन ने अपना गुरोग दिवस मनाया था माखनलाल नंगर ने माखनलाल चतुरवेदी की जैनती के दिन अपना गुरव दिवस मनाया था इसी प्रकार में आपको बता दूँ कि एक जुन को बोपाल अपना गुरव दिवस मनायेगा क्योंकि एक जुन उन्निस सो नपचास को भारत में बोपाल का विलाई हुआ था आगे बरते हैं दोस्तो एम पी स्टार्टअप नीति दोस्तो हाली में आपको पता है कि मद्य प्रदेश JUST क्या जो मई को इस policy का virtual सुभारम किया और startup निती पोटल का भी सुभारम किया तो दोस्तों कहां से किया उन्होंने तो इंदोर के brilliant convention center से यहां उन्होंने किया है और मद्धि प्रदेश ऐसा करने वाला पहला राज यह startup निती लाने वाला मद्धि प्रदेश में कारे कर रहे है विभिन startup को एक platform उपलब्द कराने के लिए इंदोर में hub की स्थापना की जाएगे प्रदेश में की जाने वाली लागू होने वाली startup निती का startup पोटल से प्रदेश में नवाचारो क्रियान वन और बहतर वातावरण के लिए उपलब्द हो सकेगा तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि जो startup है मद्धि प्रदेश में उसमें जित्ते भी startup है उसका चुम्मालस फिर्दी इंदोर में है इसलिए इंदोर में इसका hub बनाया जाएगा और जो 21 फिर्दी भुपाल में है startup मद्धि प्रदेश के प्रदेश के सभी विश्विध्यालों महाविध्यालों इंक्यूबेशन सेंटर्स के साथ वर्चुली सहबत्ता का अधार पर होगी startup नितियों पोर्टल के किर्यानवन में भारत सरकार के उद्योग समवर्दन आंत्री व्यपर और सुप्षम लगू उद्योग मंत्रा से कॉनकलेव के सुर्वात की है नरेन मुदी जी ने और इसमें मुख्यमंत्री शिवरी शिवराशिंग चुवान द्वारा मध्यप्रदेश की चुन्निंदा सपलता की कहानियों का संग्रे विजारी किया जायागा दोस्तों इसमें और इसमें क्या क्या है उत्पाद आधारी स्टार्टप्स के लिए वित्ती साहिता तीन साल तक दी जाएगी 13,000 रुपी परती वर्स तीन वर्से के लिए अधिक्तम 25 कर्मचारियों को ही दी जाएगी महिलाओं द्वारा इस्तापित स्टार्टप्स के लिए मिलेगी अत्रिक्स 20% की साहिता दोस्तों इसमें यह प्रावदान भी किया गया है आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगली खबर है संस्क्रत में पढ़ने वाले विध्यारतियों को जुलाई महां से मिलना सुरू होगी शातरवत्ति, मुख्यमंत्री ने मंत्री पधाख की बेठेक में कहा कि संस्कृट पढ़ने वाले विध्यारतियों ब्रोसान सवरुख शातरवत्ति की व्योस्ता की जा रहे ही है ये ये सूनिश्चित किया जाए ही विध्यारतियों को विध्यारतें पुझारियों कहल्यान के लिए संबन्द में नीर्णाय की जानकारी दी है मुक्रीमंत्री श्री चोहान ने परसुराम चरित्र गीता सार्क सिक्छा को पाठेकरम में सामिल करने के लिए भी पाठेकरम सम्डती की बेठक करने के निर्देश भी दिये है दोस्तों संसकर्ट पढ़ने वाले विध्यारते को अब छातरवर्ती प्रदान की जाएगी जुलाई महा से और जो परशुराम जी का जीवन है और परशुराम चरित्र है वो मद्यपरदेश के पाठगरों में सिच्छा के पाठगरों में सामिल किया जाएगा जीला रसन में बात करें दोस्तों रुटगा निर्मान में तो बुरानपूर जीले की जानकारी दी गई थी मद्यपरदेश का जीला बुरानपूर 15 अगस 2003 को पूर्वी निमार खंडवा से अलग करके बनाया जया था यह तापती नदी किनारे इस्थित है 1400 का आसपास राजकुमार नासिन खान दौर इस्थापी थी है नगर मुगल काल में कुछ समय तक खान देश की राजधानी के रूप में प्रिटिस्टिर था मद्यकाले नितियास के महत्तपून मगबरो मजजीतो एसी आतिक धरोरो सब्रद है जिला मुख्याले से 15 किलमेटर दूरी पर इस्थिते असिरगर के लिए को दक्कन का दरवाजा के नाम से जाना जाता है क्योंकि इसके जीते बिना दक्षिन भारत में प्रविस नामोंकिन था इसकी भाविता आज भी दरसनी है बुरानपूर का खुंडी वंडारा जिसे कुंडी वंडारा अपनी मुघल काली सुद्ध जल प्रदायाले के लिए विश्व विख्यात है दूस्तो इसमे मुघल शासन रहा है बुरानपूर में अशिरगर का किला है यहाँ पर बहुत ही फेमस है पूरी डिटेल में ने दे रखी है इसमें आप इतियास इसका पढ़िएगा बुरानपूर सर को चोधवी सतापदी में खान देश के फारुकी बंस के सुल्टान मलिक नहिमत पुत्र नासीर द्वारा इसे बसाय गया था फिर जो भी इसमें आगे घटना है हुए यतियासी करम में वह आप देखिएगा अगा 1632 में महामद खान ने दखन के वाईसराय बनकर सहा जहां ने बुरानपूर से आगरा प्रस्थान किया फिर जो अर्थविवस्ता है उसके बारे में आप जिला दरसन की बात करें तो आप बुरानपूर जिला पढ़ना है तो हम हर एक रोजगा निर्मान में एक जिले को कवर करते हैं इस से पहले हम खरगोन कर चुके हैं और आप बुरानपूर कर रहे है तो बुरानपूर की अर्थवस्ता देखें तो क्रशी और उत्योग परदानछेत रहे हैं कपास और केले प्रमुक उत्पाद है इसके अलावा स्वयविन और जोग की अच्छी मात्रा में खिती की जाती है अन्य फसल मटर गेहूं मिर्च धनिया आम नरंगी आदी सामिल है जो बुरान असिरगर का किला है दोस्तों यह आप देखे यह इसकी इमेज है और जो तथे इसे दक्षिन का दर्वाजा भी किया जा कहा जाता है डेकन की कुझी इसके साथ ही दोस्तों देश का पहला अगबारी का अगज कार खाना बुरान पूर जिले के नेपानागर में इस्तित है साथ ही बुरान कूर बुनकर उद्योग भिहां के लिए प्रसिद है नेपाल इमिटेड जो नेप जानमानावुता प्रेमी जीन हेंडरी ड्यूरेंट का जन्म 8 मैं 828 को हुआ ता है इसलिए उनके जन्म दिवस पर 8 माई को विश्व रेट कोर्स दिवस पूरे विश्व में मना जाता है विश्व रेट कोर्स अंतरास्ति स्वयम सेवक दिवस यानि वोलियंटेर डिवस के जारूख जारी किये जिसमें T20 टेस्ट और ODI ranking जारी किये तो T20 ranking की बात करें दोस्तो तो भारत प्रतम इस्तान पर है उसके बाद इंग्लियन, पाकिस्तान, दक्षिन अफ्रिका और फिर आस्थिटेलिया है भारत की ranking दोस्तो आपके लिए इंपोर्टेंट हो जाती है क्योंकि भारत हमारा प्यारा अदेश है तो T20 रेंकिंग में आप याद रखियागा दोस्तों भारत प्रथम इस्तान पर वही टेस्ट रेंकिंग में दूसरे स्तान पर है पहले स्तान पर है आश्टेलिया और भारत है दूसरे स्तान पर है तीसरे पर न्यूजिलेंड दूसरे पर इंगलेंड तीसरे पर आश्टे लिया चोथे पर पाकिस्तान है तो आप यह रेंकिंग ध्यान रखेगा खास को टीडोंटी की क्योंकि भारत उसमें प्रतम इस्थान पर है तो यहां से आप लोग उश्चन बन सकते हैं था हर टेस्ट में पर इस्पेनिस फुड़वल लीग है इस वर्ज यहां किताब इस्पेन के दिगज फुड़वल कलब रियल मेडरीट ने जीता है और यहां रियल मेडरीट ने है पे तीसवी बार है खिताब जीता है तो आपसे यह भी पूचा जाते हैं ला लीग किस खेल से संबंधित है अगली खबर है दोस्तों केविन एंडरसर दक्षेन अफ्रिका के दिगज टेनिस खिलाडी केविन एंडरसर ने टेनिस से सन्यास लेने की गोस्ता कर दिये यह आप अपनी स्क्रीन पर उनकी इमेज देखें यह है केविन एंडरसन ने अपने करियर के साथ एटेपी टूर खिताब जिते हैं जिनमें आली में इनमें हॉल औफ टेनिस चंपिनसी भी शामिए केविन दो बार ग्रेंड्स जितने का सपना पूरा नहीं है दो बार फाइनल में गये दोस्तों परकत्तुए ग्रेंड्स लेंट खिताब नहीं जीत पाए बेन इस्टोक दोस्तों इंग्लेंड की टीम के कप्तान न्यूक्त किये गए हैं और जो रूट ने हभी हाली में इसमें इससे हटाये गए ते इस्तिपादे दिया था वही किरोन पूलाड के सन्यास लेने के बाद निकोलस पूलाड को वेस्टेन डीच का टी टॉन्टी और वंडे कप्तान बनाएंगा है यह आप अपके स्क्रीन पर देखे यह है बेन इस्टोक इंग्लेंड के खिलाडी और यह है निकोलस पूलाड वेस्टेन डीच के खिलाड है वह एक महतपून आयोग है यह कारेकारी आयोग है जिसे सरकार ने एक कारेकारी आदेश से एक जन्वत 2015 को इसे गठे किया था इसके अध्यक्ष परधान मंत्री होते हैं और जो इसके प्रथम उपाद देख से दोस्तों उससे में पूछा गया है तो अर्विन पंगडिया थे उसके प्रथम अध्यक्ष और दूसरे अध्यक्ष से दोस्तों राजी कुमार इन्हों ने अपने पत से इस्तिपा दे दिया है यह आप इनका कारेकाल पूरा हो चुका है यह आप इसकनी स्क्रेन पर इनका देख सकते और सरका विनिवेस एलेक्ट्रिक वहानों पर फोकस करते वा आयोग की नितियों में बहुत महत्पून अहम भूमी का निभाई है तो यह थे दोस्तों अभी हम आगे और पढ़ेंगे इन्हों ने इस्तिपा दिया है तो अब अगले अध्यच अगले उपाध्यक्ष कोन होंगे नित वर्ल्ड रिकोर्ड बना है पवेल ने इस गेम को चार से सोलवे सीजन तक पहुच गया है इस स्टेच पर पहुचने में उन्हें 134 दिन लगे इस से पहले रिकोर्ड जर्मन की लाड़ी सेंप हैंडल के नाम था हैंडल ने इस गेम को के 333 सीजन पूरे किये थे गिनिस वर उपराष्ट परती की सलाकार नियुक्त किया गया हैं दोस्तों अमेरिका की उपराष्ट परती भारती मूल की है कमला हैरेस जी और उन्होंने अपनी भारती मूल की नोसेना अधिकारी सांती सेटी उन्हें अपना कारेकारी सची और रक्षा सलाकार नियुक्त किया है सांती सेटी एक प्रमुक अमेरिकी नोसेनना लड़ाकु पोत की पहली भारती महिला अमेरिकी करना कमांडर रह चुकी है सेटी ने दिसंबर 2010 से माई 2002 तक गाइड़ मिसाइल विविद्वन सक यूएसे डिकेचर की कमांड समाली थी इंडियाना यूनिवर्सेटी में पहली महिला डिन बनी तो अमेरिका की इंडियाना यूनिवर्सेटी में पहली महिला डिन मिल गई है जौन हॉपकिन्स पीवाडी इंस्टिट की इंस्टिट स्टेडीज ऑफ असोसियक्ट डीन अबरा के बुष्ट को इंडियाना युनिवर्सिटी के जेकब स्कूल व म्यूजिक के डीन बनाया गया तो आपकी स्क्रीन पर देखे दोस्तों दीन अबरा के बुस की इमेज आप यहाँ पर देश सकते हैं विवेक लाल को इंटरपनियोर लीडर्शिप आवार से सम्मानित किया गया है अब की स्क्रीन पर यह देखिए डक्टर विवेक लाल जी है और इन्हें इंटरपनियोर लीडर्शिप आवार से सम्मानित किया गया पूरी ख़बर पढ़ियेगा आप PDF में आजयी सूत को मुख्य विग्यानिक सलाकार न्यूक किया गया है प्रोफेसर आजयी कुमार सूत को भारत सरकार का मुख्य विग्यानिक सलाकार बना गया है उनकी न्यूक्ति तीन साल के लिए वे के विजयरागवन का इस्थान लेंग और यह तीसरे उपाध्यक छुँँगे दोस्तो नीतियायोग के पहले अन्विन पंगडिया जी दूसरे राजी कुमार और तीसरे डाक्टर सुम्बन के बेरी 2014 में पहली बार मोधी सरकार ने योजना आयोग का नाम बदल कर नितियायोग कर दिया था यह अभी अपन पढ़ी चुके हैं तो यह आप अपनी स्क्रीन पर देखे इनकी परदान मंतरी नरेन मोधी को प्रथम लता मंगेसकर दिनानात पुरसकार चे सम्भानित किया गया है मुंबई में मास्टर दिनानात मंगेसकर की इसमर्ति में परतिस्थान चेरिटेबल च्रस्त रवारा गुषित पहला लता मंगेसकर दिनानात पुरसकार प्रदान मंतरी नरेन मोधी को प्रूर्दान मंतरी नरेन मोधी को प्रूर्दान मंतरी ने पुरसकार देशवार्षी के साथ अपने जुडाओं को याद किया संगीत के छेतर में उन्हें योगदान की प्रसंसा की और कहा लता जी ने देजभक्ति भावना भरी हुई थी वह उनके पिता ने उनमें जागरत की थी दिनानाथ जी ने शुतनता संग्राम द्वारा सिमला में वीर सावर कर द्वारा रेप्टर डायनासओर दोस्तों लेटीन अमेरी किद्देस अर्जेंटिना में दुनिया क confess का आवसेस मिला है यह डैनासओर साथ क्रोडवर्ज पहले अर्जेंटिनमा की धरती पर राज करता था रेप्टर के नुखिले नाकून और जबर दस्त फूर्ती से इस दुनिया के सबसे खतरनाख डायनसोर में सामिल कराते थे अर्जेंटीना में मिला डायनसोर करें 33 फूर्ट लंबा और पास तन वजनी है दोस्तों इस मेगा रेप्टर के हड़िया राजदानी विनस आयर्स से 2699 किलिमेटर दूरी पर इस्तित्यक एल काला फेड में मिली है जोस्तों गगन्यान मिसन के बारे में आप भी एक ख़वर आई है और गगन्यान मिसन आपकी यूनिट 9 के लिए इंपोर्टेंट हो जाता है जिस प्रकार पिछले वर्स सोफिया से कोश्रन आया था इस वर्स गगन्यान मिसन से आने के चांसेस है यह देश का पहला मानावरहित अंत्रिक्ष मिसन है जिसे इसरो द्वारा अगले वर्स लॉंच किया जाएगा यह पहला मानावरहित मिसन धर्तिक की 170 गुना और 408 किलोमिटर वाली निचली कख्छा में भेजा जाया जाएगा जिसे जीसे जीसे लवी मार्क 3 से लॉंच किया जाएगा जीसे लवी मार्क 3 प्रक्षेपन यान है जिस इस यान से ही दोस्तो जो चंद्रयान 2 है उसे भी लॉंच किया गया था जी एस वे एल वी का फुल फॉर में दोस्तो जियो सिंक्रोनरस लॉंचिंग वीकल। इसमर्ति सेस में दोस्तो बांगलादेश के पूर्व क्रिकेटर सामिय और रह्मान का निदन हो चुकाया, 68 साल के थे इनका निदन ढाका में हो गया है। दुनिया की सबसे उम्र द्राज महिला तनाका केन का भी निदन हो गया है, 119 वर्सी थी है और चोकलेट और सोडा पे की सोकिन थी तनाका ने 120 वर्स तक जीवित रहने की उम्मेद जताई थी, इनका जन्म जोस्तो दो जन्मवाई 1903 को हुआ था, 2019 में इनका नाम दर्ज हुआ तो आप यह तनाका केन का इमेज देख सकते हैं, इन्होंने गिनीश वर्ल रिकॉर्ड में नाम दर्ज किया था, दोस्तों स्पोर्ट्स रेलेटेट्ट कुछ कुश्चन दी है, रोजगा निर्मान में वह उपन सुपर फास्ट तरीके से देख लेते हैं, कि लाल लीग वन क इस देश के प्रोफेशनल फूडवल परती हो गता है, तो दोस्तों फ्रांस की यह ध्यान रखिएगा, इनमें से किस क्रिकेटर ने अंतरास्टी क्रिकेटर से सन्यास लेला है, तो जिससे मैं आपको बताया था कि किरन पोलाड ने सन्यास लिया है, उसके बाद ही, जो निक प्रेक्टिस आसानी से कर सकते हैं, और और भी सारे फ्री टेस्ट अविलेबल है, जैसे हमारा डेली मॉप टेस्ट होता है, वहाव यह आप फ्री में एक्सेस कर सकते हैं, इस वर्ष किस खिलाडी ने इंडियन वेल्स मास्टर्स टेनिस टूनामेन जीता है, तो इसका सही ज खिलाडी जस्टिनहेनिन, पूरू टेनिस खिलाडी जस्टिनहैनिन किस देश के लिए खेलती हैं, डोस्तों, तो बलजीम के लिया खेलती है, है नहीं, आई सी सी वर्लड टेस्ट चेंपिरिटलेम्ड में इनमें से दो 100 आ इस से अधिक विगेट लेने वाले पहले यह गिन प्लेने वाले पहले गेनबाज है इन में से किस भारती खिलाडी ने अब तक ICC Player of the Award नहीं जीता है तो इसका सरी जवाब जोस्तो जस्पीत ब्रुम्रास रे सवियर भी जूचुके जोस्तो ब्रुमनेश्वरकुमार और रिशवप पन्त पहले इसे खिलाडी थे दोस्तो जिन उसमें रिशवप पन्त को है आवार मिला था दिपीका पल्लीकल किस खेल से प्रतिनित्यू करती है दोस्तो को स्क्वास खिलाडी दिपीका पल्लीकल और यह क्रिकेट खिलाडी दिनेस कार्थिक की वाइब भी है मिया मीवी ओपन 2022 में एकल वर्ग में चेंपियन बनी है दो विबीएज लक्षमन जी दोस्तो इसके अकादमी के प्रमुख है कतर में खेलें वाले फिफा वॉल्डकॉप में कित्ते देश हिस्था लेंगे कतर के बट्रीष देश हिस्थाल लगे कतर में आयो जीत हो रहा है बाइडिशवा फिफा वौल्डकूप एकिसवा फिवा वा किस देश ने सबसे ज्यादा बार वर्ल्ड रग्वी सेवन्स का सीरियस जीती है दोस्तों तो न्यूजिलेंड ने जीती है इंडियन प्रीमेर लिग आईपेल का पहला 27 वर्स खेला गया था दोस्तों तो वर्स तो बेडमिंटन की है और बेडमिंटन की एक फेमस प्रतियोगित अभी हाली में न्यूस में रही है थोमस कप जिसे भारत ने जीता है दोस्तों 14 बार की चेंपियन इंडोनेसिया वो 3-0 से हराकर भारत ने पहली बार थोमस कप में जो है वो अपना पहली बार स्वार्न पतक जीता है और समस कप का इंग व थाईलेंड में तहुआ है इनीस में सबसे ज़्यादा रहा सतक लगा है दोस्तों नोर्ठ एसि अस्टव ने सबसे ज़्यादा टेस्ट ग्रिकेटे के दोवड़ा सतक लगा है वर्ज 2021 में परीश मास्टर्स टूनामेंट पुर्व फैक्ल चे की मेजवानी करेगा दोस्तों तो भारत इस सत्रन जोलियम प्याट की मेजवानी करेगा किस टेनिस खिलाडी ने सबसे ज़्यादा बार सिंचिनाटी मास्टर्स टेनिस टूनामें जीता है दोस्तों तो रोजर फेडरड है उस विजर लेंड के टेनिस खिलाडी इहों नहीं है खिताब सबसे ज्यादा बार जीता है इन में से कुन सा खेल Commonwealth Game 2022 में सामिल नहीं है तो दोस्तों तीरंदाजी और कुस्ती तीरंदाजी दोस्तों तीरंदाजी इस वर्थ सामिल नहीं किया आप में कोई पताएंगे comment कर में कि Commonwealth Game 2022 का योजन किस देश में हो रहा है आस्टेलिया अंतरास्टी फुडवल में किस खिलाड़ी ने सबसे आधा गोल की है तो क्रिष्टन ने रोनाल्डो ने सबसे आधा गोल की है सुर्विल छेतरी दुस्तों भारती फुडवल टीम के कपतान है पंकच अडवानी ने कितनी बार एशियन बिलियर्ट जीती है तो आड़ बार उन्होंने एशियन बिलियर्ट खेल से संबन दीते पंकच अडवानी आप यह भी ध्यान रखेगा अबार टुपलेंटिस्ट एथलेटिक किस इसपरदा के खिलाड़ी है तो दोस्तों यहाँ है पॉल वाल्ड के खिलाड़ी सीमा 20 लाक के खेल में भारत का परतिने दित्थ करती है तो परतिने दित्थ नाम किया है तो दोस्तों निधर लिये यहाँ जूनियर वीदो आपको पसंद आया हूगा इस ज्यादा से ज्यादा लोगोट पर सेर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना मूलें और इस लेचर ची पीडियों करने के लिए फिर आपकर दोड़ करें दोस्तों मिलें नेक्स विडियो में जाए